नमश्कार आप सभी को मैं सोनिय सिंग स्वागत करती हूँ बेट दे कॉंपोटेशन पे तो के भी उसकी तरफ से कॉंट्रेक्चुल टीचर की विकेंसी आई है मैंने हमेशा कहा है कि यह दी यह संस्थान आपकी अप्रोच में है तो इंटर्वियू के लिए जरूर जाईए मैं बता दू कि यह जो विकेंसी है यह है मश्रक सारन से आई है और कौन अप्लाई कर सकता है, क्वालिफिकेशन, इंटर्वियू कब है और कुछ विशेश बात है अड्रोटीजमेंट का जो ओफीशल लिंक डिस्क्रिप्शन वाक्स में आपको मिल जाएगा तो सारे चीज़े के करके डिसकस करेंगे तो विडियो को शुरू करते हैं, तो यह केंदरिविदयलमश्रक.kbs.ac.in का यह ओफीशल वेबसाइट है जैसे ही आप इसके उपर क्लिक करेंगे, ओफीशल वेबसाइट के उपर वियू आल में जाकर के अनौस्मेंट सेक्शन में एकदम शुरू में आपको तीन एड़ोटिसमेंट मिलेंगी है ना कॉंट्रेक्शल टीचर का कॉलिफिकेशन, बायो डेटा एड़ोटिसमेंट तो हम यहाँ पर कॉलिफिकेशन वाले सेग्मेंट पर जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ नेक्स्ट इंटरफेस ऐसा यहाँ पर नजर आएगा मैं आपके सुविधा के लिफिकेशन को काफी जूम कर रहे हैं जो कि आप देख पाएंगे तीस तारीक को यह डेटिसमेंट आई है ठीक है, तीस ऑक्टूबर के आसपास माफ कीज़े, तीस सितंबर के आसपास तो PGT में आई है एकॉनमिक्स में जाहिर सी बात है, मास्टर साब का होना हो होना चाहिए बेड हो और प्रोफेसेंची हिंद इंगलिश मेंनों ने मांगी है जो कि आप देख पा रहे हैं 27,500 इनकी मंथली पेमेंट है PGT की केमेस्ट्री में आई है तो MSC अदि आपने कर रहे है Regional College of Education से NCRT जो है अफिलिएशन हो Knowledge of Computer Application के 27,500 सेलरी है PGT हिंदी में मास्टर सो साथ में हिंदिय संस्कृत में आपने कोई एक विशह आपने पढ़ा होना चाहिए B.A.D. आपके ज़रूरी है PGT English में Again, Graduation, Masters, B.A.D. हो 50% Marks के जो है Criteria पे Computer Science में BA या बीटे कर रखा हो आपने ठीक है, Any Stream BA लेवल के उपर हो आपका Profescentry Hindi English में होना चाहिए संस्कृत में Train Graduate Teacher के सिर्फ आई है तो Regional College से आपको NC8 Affiliated से पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए Paper to Seated का Qualified मांगी रहे हैं आप लोगों से जो ज़रूरी है और Marks आपका Bachelor Degree में 50% Marks एट लिस्ट होना चाहिए और 26,250 रूपेज की salary रहेगी है ना, ये आप complete advertisement देख पा रहे होंगे अब चलते हैं हम website के उपर और देखेंगे इनका जो है bio data ये टाइम सोप इंडिया में आएख advertisement ये आप देख पा रहे होंगे ये विल्कुल वही वाली advertisement जो कि मैंने अभी भी आप से discuss किया तो बहुत कुछ खास इसमें है नहीं bio data के उपर चलते हैं कि क्या-क्या चीज़े आपको चाहिए उस समय जब आप उपलब्द होंगे यहाँ पर अपने जो है interview देने के दोरान तो ये चीज़े भी आप यहाँ पर देखेंगे जो कि आपके interview देने के perspective से important है bio data में basically इन्होंने मांगा है application form यह आपको देखे download कर लेना यहाँ से जा करके और name किस post के लिए apply कर रहे हैं और permanent address क्या है telephone आपके 12th graduation PG, JBT का रखी experience क्या है और आपका नाम पता wife है या फिर डॉक्टर है यहाँ पर आजाएगा आपका नाम तो यह आपको लिख देना है यहाँ पर और उसके बाद आपको यहाँ पर permanent recruitment in any ground कहने के will not claim आप नहीं claim कर सकते इस चीज़ का ध्यान रखेगा ठीक है और name signatures के साथ आपके हो जाएंगे हलागी देखे हर कोई student contractually तो इसको अप्रोच नहीं कर पाएगा सचा यही है लेकिन आपके कोई non में है यदि आप इस particular area से belong करते हैं या यदि एक घंटे दो घंटे की दूरी पर भी है तो भी भविश्य में यदि आप teacher बनने का सपना देख रहे हैं तो ऐसे संस्थानों में इंटर्विव देना आपके लिए काफी लाब वर्धक तो है एक experience आप गेन करते हैं और देखा जाए तो selection होने के chances ज़ादा रहते हैं यदि आपका caliber उस तरीके का है तो miss मत कीजेगा इसको जाकर के interview दीजे और experience गेन कीजे होना ना होना तो एक बात की बात है लेकिन positively जाएंगे तो जरूर चीजे संब्ध होता है यहाँ पर हो पाएंगे सारी चीजे आपको description box में मिल जाएंगे मिरस्त बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवात है